Okay, gentlemen, you have been selected for the World Championship. Congratulations to both of you, all three of you.
अरे भाई ये सब क्या हो गया Toronto Pro में, कमाल ही हो गया। आइए दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि Toronto Pro में एक्चुअली में हुआ क्या था। और सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करेंगे Bhuwan भाई के बारे में। और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि Bhuwan भाई थर्ड प्लेसिंग लेकर आए थे and right off the bat हम लोग सीधा फिजिक के बारे में बात करते हैं। एंड येस गाइस, इस बार वो फ्लैट नहीं नजर आ रहे थे। लास्ट शो में आप लोगों को याद होगा जब उन्होंने ऑप्टिमम क्लासिक में जब कंपीट करा था तो वहां पर काफी ज्यादा फ्लैट नजर आ रहे थे, बट यहाँ पर वो वाला केस नहीं था। तो क्या इसका मतलब वो फुल नजर आ रहे थे? ऐसा भी नहीं है दोस्तों, इतना भी ज्यादा फुल नहीं नजर आ रहे थे जितना कि वो मुंबई प्रो शो के अंदर नजर आ रहे थे। बट this time जो मिड सेक्शन था वो ज़्यादा बेटर नजर आ रहा था मेरे को। उनका मिड सेक्शन में जो डिटेलिंग थी वो ज़्यादा बेटर तरीके से नोटिस हो रही थी। हालांकि मैं सेरेटस मसल की बात करूँ, जो हाँ वो साइड वाली मसल होती है, वहां पर इतने ज़्यादा डायल्ड इन नहीं नजर आ रहे थे जितने की फर्स्ट प्लेसिंग वाले जो एथलीट थे वो नजर आ रहे थे। बाकी इतना तो कहना चाहूंगा कि जो लास्ट शो में इनकी गलती हुई थी उससे वो सुधार करके आए थे एंड एक्सट्रीमली फ्लैट नहीं नजर आ रहे थे प्री जजिंग में जितना कि वो ऑप्टिमम क्लासिक में नजर आ रहे थे। यहाँ पे वाली गलती नहीं नोटिस हो रही थी। बैक वाली साइड से बात करी जाए तो बैक वाली साइड पे जो लोअर बैक और अपर बैक थी इनकी, खासकर जो उनकी ट्रेपीजियस मसल थी वो अच्छे से पॉप करके नजर आ रही थी। कंक्लूजन के बारे में बात करूँ तो भाई it was a great package conditioning के साथ। फुलनेस I still believe जो उनका मुंबई वाला शो था उनकी जो फुलनेस थी उसमें ज्यादा बेटर तरीके से नजर आ रही थी। हालांकि ये वाली कंडीशनिंग और मुंबई शो की फुलनेस अगर ये ले जाते भाई, उन दोनों का अगर एक कॉम्बिनेशन लेकर आ जाते, मतलब कॉम्बो लेकर आ जाते, तो डेफिनेटली सेकंड प्लेसिंग तो आराम से लेकर आ जाते और फर्स्ट प्लेसिंग वाले को भी चैलेंज कर सकते थे। And I would still prefer कि अगर इन टॉप थ्री एथलीट्स का अगर साथ में एक अलग से कॉल आउट करके अगर कंपैरिजन होता तो बढ़िया तरीके से हम लोग और बेटर तरीके से एनालाइज कर सकते थे। But nonetheless congratulations to Bhuwan Chauhan, अभी उनकी थर्ड प्लेसिंग आई है। बाकी देखते हैं भाई इनके अब अगले शोज के अंदर कौन सा कंपीट करते हैं to qualify for the Olympia. भाई मैं तो सेटिस्फाइड हूँ इस बारी, इंप्रूवमेंट तो आई है फिजिक के अंदर। एंड देखते हैं भाई दो हफ्ते के बाद क्या ये दिल्ली प्रो शो के अंदर कंपीट करते हैं। अभी bhuwan chauhan भाई का ऑब्वियसली कॉन्फिडेंस तो बढ़ गया होगा, तो क्या पता भाई ये दिल्ली प्रो शो में भी कंपीट कर सकते हैं। I don't know, इनका डिसीजन है, इनके ऊपर डिपेंड करता है। ये तो नहीं कहूंगा कि bhuwan chauhan का ये बेस्ट वर्जन था, but I still prefer the Mumbai version. और प्लेसिंग्स के बारे में बात करते हैं भाई, फर्स्ट प्लेसिंग पर आते हैं कहदी कबार्ड्स, I hope कि मैं इनका नाम ठीक से प्रोनाउंस कर रहा हूँ। सेकंड प्लेस मिलती है रॉड्रिक चेसनर को, थर्ड प्लेसिंग पर आते हैं bhuwan chauhan, फोर्थ प्लेस पर आते हैं जूलियन कॉली और फिफ्थ प्लेसिंग पर आते हैं गैरी कूपर। एंड ये थे हमारे results मेंस फिजिक के। इसके बाद हम लोग सीधा दोस्तों बात करने वाले हैं ओपन डिवीजन के बारे में, जो कि एक बहुत ही काफी एंटिसिपेटेड कंपटीशन होने वाला था, क्योंकि भाई बहुत ही बड़े बड़े एथलीट्स आने वाले थे और बॉडी बिल्डर्स आने वाले थे कंपीट करने के लिए। एंड मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि Iain Valliere जीत चुके हैं Toronto Pro ओपन डिवीजन में। सेकंड प्लेस मिलती है Hassan Mustafa को, थर्ड पर आते हैं रॉस फ्लैनिगन। एंड मैंने आप लोगों को अपनी लास्ट वीडियो के अंदर ही कहा था कि इन तीनों के बीच में जो है असली मुकाबला होने वाला है और वही हम लोगों को देखने को मिलता है। और भाई प्लेसिंग्स देखने के बाद तो ऑनलाइन जैसे कि जंग छिड़ चुकी है, बहुत सारे लोगों का खून खोल चुका है और लोग कह रहे थे कि Hassan Mustafa को जीतना चाहिए था और काफी लोगों की शिकायत है कि हसन जो है वो बीट कर रहे थे Iain Valliere को। क्या ऐसा सच में था?
आइए हम लोग बात करते हैं और इसके बारे में चर्चा भी कर लेते हैं। दोस्तों हसन के बारे में बात करूँ तो डेफिनेटली वो सबसे बड़े बॉडी बिल्डर नजर आ रहे थे स्टेज के ऊपर, जो सबसे ज्यादा साइज वाले बॉडी बिल्डर थे वो Hassan Mustafa थे। Iain Valliere के बारे में बात करूं तो भाई उनका कंपैरिजन अगर हसन से किया जाए तो डेफिनेटली फिजिक कुछ अलग से ही नजर आ रही थी भाई, मतलब मेरे को थोड़ी बहुत गड़बड़ वाले जो उनके कुछ बॉडी पार्ट्स थे वो नजर आ रहे थे। सबसे पहली चीज जो कि मेरे को गड़बड़ वाली लगी Iain Valliere की फिजिक में वो थी उनकी चेस्ट। अब मुझे नहीं पता भाई कि Iain Valliere की चेस्ट को क्या हो चुका है, उनकी पुरानी चेस्ट और अब की चेस्ट के साथ उनको कंपेयर किया जाए तो जमीन आसमान का डिफरेंस है। और चेस्ट में भाई मेरे को गिरावट सी नजर आई है साइज के मामले में। और थर्ड प्लेसिंग वाले जो रॉस फ्लैनिगन है ना, उनकी चेस्ट मेरे को ज्यादा बेटर लग रही थी Iain Valliere से। एंड अगर मैं साइड चेस्ट वाले पोस्ट के बारे में बात करूँ तो Hassan Mustafa के आप लोग शोल्डर्स देख सकते हो, वहां पे स्ट्राइशंस आप लोगों को नोटिस हो जाएंगी। वहीं पर Iain Valliere के कहां पर है स्ट्राइशंस, गायब, नजर ही नहीं आ रहे। ये सब क्या हो गया भाई। एंड ऑल्दो Iain Valliere का जो फ्लो था और जो स्ट्रक्चर आता है उनकी पूरी फिजिक का, मतलब जैसा उनका जो फ्लो आता है उनकी पूरी फिजिक का, वो मैं ज़्यादा बेटर प्रेफर करता हूँ Iain Valliere का, क्योंकि वो ज़्यादा बेटर बॉडी बिल्डिंग पोजेस के अंदर उनका थोड़ा फ्लो थोड़ा बेटर आता है Hassan Mustafa से। हसन का जो मिड सेक्शन है वो थोड़ा चौड़ा है, just like the rest of his body, वो ओवरऑल ज़्यादा वाइड बॉडी बिल्डर है। एंड एक और चीज़ मेंशन करना चाहूँगा, जो रॉस फ्लैनिगन थे, मैं उनकी कंडीशनिंग प्रेफर कर रहा था, मतलब जितना भी उनका फर्स्ट कॉल आउट के अंदर जितने भी एथलीट्स थे, रॉस फ्लैनिगन की कंडीशनिंग मेरे को सबसे ज़्यादा बढ़िया लगी थी और एकदम रेजर शार्प कंडीशनिंग लेकर आए थे। हालांकि वो इतना साइज नहीं लेकर आए थे जितना कि Iain Valliere और Hassan Mustafa लेकर आए थे। और वैसे भी रॉस फ्लैनिगन तो वैसे भी क्वालिफाइड ही, उन्होंने लास्ट शो कैली प्रो भी जीत लिया था, तो ये ऑलरेडी क्वालिफाइड है। बाकी अभी Iain Valliere भी क्वालिफाई हो चुके हैं ओलंपिया के लिए। और results आप लोगों को कैसे लगे, आप लोग एग्री करते हो या फिर डिसएग्री करते हो, अपने थॉट्स जरूर बताना कमेंट्स में कि आप लोगों को लगता है कि Hassan Mustafa के साथ गलत किया गया, अपने थॉट्स जरूर बताना। नेक्स्ट अपडेट के ऊपर बढ़ते हैं भाई। नेक्स्ट बड़ी अपडेट आ रही है Andre Furgeson की तरफ, फर्गेसन इनका नाम है, I hope कि मैं इनका नाम ठीक से प्रोनाउंस कर रहा हूँ। रिसेंटली दोस्तों ये मियामी प्रो जीत जाते हैं एंड ये क्वालिफाई कर जाते हैं ओलंपिया के लिए। तो मजा आने वाले ओलंपिया के अंदर मेंस फिजिक के अंदर हम लोग को एरन बैंक्स दिखेंगे, ब्रैंडन हेंड्रिक्सन होंगे, फिर जर्मी बुंडिया का भी हमारा कमबैक होने वाला है। तो ये सारी एथलीट्स अगर एक साथ स्टेज को शेयर करेंगे तो मजा आ जाएगा और एकदम ओल्ड स्कूल वाइब्स आ जाएंगी देखने में। एंड नेक्स्ट दोस्तों हम लोग बड़ी अपडेट के ऊपर बढ़ते हैं जो कि आ रही है kai ग्रीन की तरफ से। और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ हटके अपडेट है, और kai ग्रीन और डेनिस जेम्स जो हमारे बहुत ही लेजेंड बॉडी बिल्डर्स हैं बाहर के इंटरनेशनल एथलीट्स, वो sheru classic आने वाले सिक्सटीन, सेवनटीन और एटीन को प्रगति मैदान न्यू दिल्ली में, जहां पर sheru classic होने वाला है। और sheru classic जो है वो बाहर वाले एथलीट्स को बुलाते हैं, तो अभी इन दोनों को बुलाया गया। और भी एथलीट्स जो भी आते हैं बाहर से वो मैं आप लोग को उनकी अपडेट्स दे दूंगा। बाकी डेफिनेटली जो kai ग्रीन के फैंस होंगे वो उनकी प्रेजेंस को अप्रिशिएट करेंगे और एंजॉय करेंगे। लास्ट बड़ी अपडेट पे बढ़ने से पहले दोस्तों हम लोग इस वीडियो के स्पॉन्सर डिवाइन न्यूट्रिशन के बारे में बात कर लेते हैं। एंड डिवाइन न्यूट्रिशन है इंडिया का फर्स्ट मल्टीनेशनल ब्रांड जो कि यूएसए के अंदर सप्लीमेंट्स को मैन्युफैक्चर करता है। दोस्तों ऑलमोस्ट सारी सप्लीमेंट्स अवेलेबल है डिवाइन न्यूट्रिशन के वेबसाइट पे। अगर आपका जो भी फिटनेस गोल है, अगर आप लोग बल्किंग करना चाहते हो, आप लोग वे प्रोटीन ढूंढ रहे हो या फिर आपको एक फैट लॉस सप्लीमेंट चाहिए, सारा कुछ अवेलेबल है। आप लोग डिस्क्रिप्शन में जा सकते हो, डिवाइन न्यूट्रिशन डॉट इन की वेबसाइट आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप लोग मेरा कोड यूज कर सकते हो चेकआउट के दौरान जो कि है बी आई फाइव, जिससे कि आप लोगों को मिल जाएगा फाइव परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट। तो भाई देर किस बात की, आप लोग क्वालिटी सप्लीमेंट्स को जरूर इंक्लूड करिए अपने सप्लीमेंट स्टैक में। And now back to the video. Last में दोस्तों हम लोग बात करेंगे जो हमारा अभी सिलेक्शन और ट्रायल्स हमारा हुआ था इंडियन एथलीट्स का और जो team इंडिया की सिलेक्शन हुई थी। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करते हैं anuj talliyan के बारे में, because मैंने अपनी लास्ट वीडियो के अंदर उनका रिजल्ट नहीं कवर करा था because आया ही नहीं था उनका रिजल्ट। तो भाई मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि anuj talliyan सिलेक्ट हो चुके हैं, बट सिलेक्ट हुए हैं वो वर्ल्ड चैंपियनशिप के ट्रायल्स के अंदर। वो साउथ एशिया और एशिया वाले उनमें जो उनका ट्रायल होने वाला था उसके अंदर उनको नहीं बुलाया गया कंपैरिजन राउंड में और उनको नहीं सिलेक्ट करा गया उसके अंदर। सिर्फ वर्ल्ड चैंपियनशिप के अंदर anuj talliyan compete करने के लिए जाएंगे। बाकी nitin chandila की यूट्यूब वीडियो के अंदर ये वाला रिजल्ट हमारे सामने आता है और पूरी स्टोरी क्या थी अभी anuj talliyan की तरफ से कोई अपडेट नहीं आई है। अभी तो सिर्फ nitin chandila ने जो वीडियो डाली थी उनकी तरफ से ये वाला रिजल्ट हमारे सामने आता है और देखते हैं भाई उनकी तरफ से क्या स्टेटमेंट आता है। और बाकी nitin chandila ने भाई अभी कुछ रिसेंट फोटोज और वीडियोस डाली थी अपनी ट्रायल्स की, एंड मैं आप लोगों को मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बता दिया था कि वो साउथ एशिया, एशिया और वर्ल्ड की चैंपियनशिप के अंदर वो सिलेक्ट हो चुके हैं। एंड अपनी क्लास के अंदर भाई वो एक ही बॉडी बिल्डर थे जिनको कि तीनों ही कॉम्पिटिशन्स के अंदर सिलेक्ट करा गया था। तो डेफिनेटली दोस्तों nitin chandila की जो फिजिक थी एक बेटर कंडीशनिंग के साथ वो आए थे स्टेज पे। मैं कहना चाहूंगा कि रेडी होकर आए थे वो पूरे इस ट्रायल्स के अंदर। एंड जो लास्ट ट्रायल इनका हुआ था उससे वो अपनी गलती से सीख कर आए थे और इसी को बॉडी बिल्डिंग कहते हैं कि अपनी गलती से सीखना चाहिए। वहीं पर दोस्तों हम लोग बात करते हैं anuj talliyan और nitin chandila के बारे में। हम लोगों को इन दोनों का जो है काइंड ऑफ मुकाबला देखने को मिला था। खैर ये वाला कंपेरिजन करना ऑब्वियसली फेयर तो नहीं है because एक बॉडी बिल्डर क्लियरली अपनी ऑफ सीजन कंडीशनिंग के अंदर है और एक एथलीट पूरा रेडी नजर आ रहा है nitin chandila, जैसे कि आप लोग देख रहे हो कि पूरी तैयारी करके आए थे। तो इन दोनों के बीच में अभी कंपैरिजन करना तो खैर ठीक नहीं होगा, बट अगर मैं कंपैरिजन करूं तो इंटरेस्टिंगली दोस्तों आप लोग हालांकि देख सकते हो कि जो वेस्ट का जो साइज है और जो डिफरेंस है वेस्ट के बीच में, इन दोनों के बीच में कितना ज़्यादा नजर आ रहा है। ऑल्दो अभी अनुज भाई जो है वो सॉफ्ट नजर आ रहे हैं और अपने ऑफ सीजन की कंडीशनिंग के अंदर है। अभी असली कंपैरिजन जो होगा वो हमारा मिस्टर वर्ल्ड के कॉन्टेस्ट के अंदर हम लोगों को इन दोनों के बीच में देखने को मिल जाएगा। और वैसे भी ये दोनों कंपीट तो करते ही हैं, दोनों में से कोई गोल्ड मेडल या कोई सेकंड प्लेसिंग लेकर ही आता है। बाकी मैं आप लोगों को बस इन दोनों के बीच में कंपैरिजन दिखाना चाहता था जो कि ऑफ सीजन की एक कंडीशनिंग थी और नितिन भाई रेडी होकर आए थे। तो ये थी भाई कुछ अपडेट्स और बहुत ही जल्द आप लोगों को sheru classic जो हमारा दिल्ली प्रो शो होने वाला है उसकी अपडेट्स आती रहेंगी चैनल पे और बाहर के जो भी बॉडी बिल्डर्स होते हैं उनकी अपडेट्स आती रहेंगी। तो भाई स्टे ट्यून्ड रहना। और आज की वीडियो के लिए दोस्तों बस इतना ही। अगर आप लोगों को ये वाली वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को बहुत बड़ा लाइक they दीजिए और सब्सक्राइब करिए bodybuilding insider को। तो मैं आप सभी लोगों को मिलता हूं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Till then take care and bye.